यूपी में कोरोना मरीज के होम आइसोलेशन को मंजूरी मिली है। जी हां, तय शर्तों के साथ होम आइसोलेशन को इजाजत दी गई है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने होम आइसोलेशन को लेकर अब मंजूरी दी है और साथ ही साथ दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं। तय शर्तों के साथ ये मंजूरी जो है वो दी गई है। यूपी सरकार के निर्धारित प्रोटोकॉल की शर्तों के तहत ही मंजूरी जो है वो मिलेगी। अभी तक कोरोना मरीज को होटल में रुकने की मंजूरी जो है वो दी गई थी। यूपी के हजारों लोग होम आइसोलेशन का इंतजार जो है वो कर रहे थे। शर्तों के साथ होम आइसोलेशन की इजाजत अब यूपी सरकार की तरफ से दी जाएगी। हरी झंडी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो है वो दिखा दी है। बड़ी संख्या में संक्रमित लोग बीमारी छिपा रहे हैं। सीएम का ये कहना है बीमारी छिपाने से संक्रमण का खतरा और ज्यादा बढ़ सकता है। होम आइसोलेशन के प्रोटोकॉल का पालन करना अनिवार्य होगा। होम आइसोलेशन की मंजूरी तो मिली है, लेकिन जो प्रोटोकॉल है, जो तय शर्तें हैं, उन शर्तों को मानना अनिवार्य होगा, ये मुख्यमंत्री का कहना है। यूपी सरकार के पास पर्याप्त बेड उपलब्ध है। बेहतर इम्यूनिटी कोविड 19 से बचाव के लिए बेहद ही जरूरी है। और हमारे रेजिडेंट एडिटर हरेंद्र चौधरी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सीधा रुख करेंगे हरेंद्र का। हरेंद्र, बहुत दिनों से ये मांग थी और ऐसी कई जगह से खबरें आ रही थी कि लोग जो है न सिर्फ बीमारी छिपा रहे हैं, वो गलत नंबर देते थे और जैसे ही उन्हें जानकारी मिल जाती थी वो कोविड पॉजिटिव है, नंबर स्विच ऑफ हो जाता था। जो डिटेल्स मिलती थी घर की वहां पहुंचती थी स्वास्थ्य विभाग की टीम, तो लोग मिलते नहीं थे। होम आइसोलेशन की मंजूरी एक बहुत बड़ी राहत लोगों के लिए भी।
बिल्कुल श्वेता, देखिए सही कहा आपने। अक्सर देखा जाता था कि जो जानकारी जो संकर, जो सस्पेक्ट जो होते थे उनकी तरफ से दी जाती थी, उस दौरान वो जानकारी सही नहीं होती थी और कई बार जो संदिग्ध जो लोग थे वो मेडिकल ऑब्जर्वेशन की अगर उनको ज़रूरत होती थी तो उनको ट्रेस नहीं किया जा सकता था। और बड़ी संख्या में ऐसे लोग थे जो सस्पेक्ट थे और जिनके चूंकि एसिम्प्टोमेटिक जो है, जिनके अंदर लक्षण नहीं है, बड़ी संख्या में ऐसे मरीज हैं और ऐसे में ज़रूरी था कि होम आइसोलेशन को लेके वो इंतज़ार कर रहे थे। अब योगी सरकार की तरफ से तय शर्तों के साथ में मंजूरी दी गई है। जो हेल्थ प्रोटोकॉल है वो फॉलो करना होगा और इसके साथ ही न सिर्फ जो संक्रमित जो मरीज है जिसको कोरोना जो कोविड पॉजिटिव पाया जाता है उसको हेल्थ प्रोटोकॉल फॉलो करना होगा। होम आइसोलेशन के दौरान जो उसके परिवार के जो अन्य सदस्य हैं उनको भी जो तय शर्तों के साथ में आइसोलेशन की मंजूरी दी जाएगी कि बिल्कुल उसको पूरी तरह से आइसोलेट जो है परिवार के उस सदस्य को जो संक्रमित पाया गया उसको रखा जाएगा और आ, को, जो कांटेक्ट में जो आने की जो बात जो से दूर रहने की जो शर्तें हैं उनको भी फॉलो किया जाएगा। हालांकि देखिए, सरकार की तरफ से कहा गया है कि उनके पास पर्याप्त संख्या में जो कोविड अस्पताल है उनके अंदर बेड मौजूद है, लेकिन बड़ी संख्या में ऐसे लोग थे जो अपनी बीमारी को छुपा रहे थे और जिस तरह से आशंका व्यक्त की जा रही है, आईएमए की तरफ से भी एक बड़ा बयान आया कि कम्युनिटी स्प्रेड की आशंका हो सकती है, तो उसको देखते हुए और उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ भी लगातार संक्रमण बढ़ रहा है। श्वेता, कल हमने देखा था रिकॉर्ड 2250 जो है एक पिछले 24 घंटे में एक दिन के अंदर जो कोरोना संक्रमित मरीज जो है सामने आए। तो ऐसे में बेहद जरूरी था कि जो जो लोग संक्रमित हैं, जिनमें लक्षण नहीं है, वो सामने आए, अपना न सिर्फ उनकी टेस्टिंग हो बल्कि वो जो जरूरी इलाज है ताकि जो कम्युनिटी स्प्रेड की जो आशंका है वो उसको बल ना मिल सके।
हरेंद्र, अगर हम समझना चाहें, लोगों को समझाना चाहें कि आइसोलेशन, होम आइसोलेशन में वो रह पाएंगे।
इस बात को लेकर बेहद जरूरी था होम आइसोलेशन और एक बड़ी पहल, बड़ा फैसला जो है।
जी हरेंद्र, अगर होम आइसोलेशन में जो तय शर्तें बताई गई हैं होम आइसोलेशन में रहने के लिए, उसे अगर हम दर्शकों तक बताना चाहें तो क्या इंफॉर्मेशन मिल रही है, क्या वो प्रोटोकॉल होंगे जिसे फॉलो करना ही होगा? क्योंकि बार-बार चीजें दोहराई जा रही हैं कि इन जो प्रोटोकॉल है उसे अनिवार्य रूप में मानना ही होगा, तभी आप होम आइसोलेशन में रह सकते हैं।
देखिए श्वेता, हालांकि सीएम योगी आदित्यनाथ की तरफ से जो टीम 11 के अधिकारी हैं उसको दिशा निर्देश सभी दिए गए और एक अलग से नोटिफिकेशन इसको लेकर जारी किया जाएगा। जो स्वास्थ्य विभाग के जो अपर मुख्य सचिव अमित मोहन प्रसाद, उनकी तरफ से एक नोटिफिकेशन सभी जिलों के जो डीएम है उनको और सीएमओ को लेकर जारी किया जाएगा। हालांकि जो शुरुआती अभी जो जानकारी है, जो अभी तक जो देखा जाए जो मंजूरी दी गई थी वो होटल के लिए मंजूरी दी गई थी, जो जिला प्रशासन की तरफ से जो निर्धारित होटल है वहां पे जाके अगर कोई मरीज है कोविड अस्पताल में रहना नहीं चाहता तो तय शर्तों के साथ में एक रेट उसका तय किया गया था कि सिंगल ऑक्यूपेंसी के लिए डेढ़ हजार रुपये और डबल ऑक्यूपेंसी के लिए दो हजार रुपये निर्धारित किया गया था। और वहां उद्देश्य यही था कि उनको पूरी तरह से आइसोलेट रहना है, मेडिकल ऑब्जर्वेशन में रहना है। और जो होम आइसोलेशन की जो शुरुआती जो जानकारी अभी जो तय शर्तों के साथ में बताई जा रही है कि मेडिकल ऑब्जर्वेशन में उनको रहना पड़ेगा, जो डॉक्टर्स की टीम है उनके घर जाके विजिट कर सकती है, उनको जो प्रिस्क्रिप्शन बताया जाएगा कि ये दवाइयाँ और ये उनको जो परहेज करने और ये सुबह से लेकर शाम तक रूटीन में दिनचर्या में उनको जो चीज़ें शामिल करनी है वो सब बताया जाएगा। और इसके अलावा परिवार के किसी ऐसे सदस्य के कांटेक्ट में सीधे तौर पे आने से बचा जाएगा जो न जो जो सिर्फ जिनकी उम्र अधिक है, जो ओल्ड एज पीपल है, और उसके अलावा जो बच्चे हैं और गर्भवती महिलाएं जो गंभीर बीमारी से जुड़े जो जो सदस्य हैं उनसे बेहद दूरी बनाए रखने की जरूरत है। तो इस तरह के जो कई ऐसे नियम हैं जो होम आइसोलेशन के दौरान जो पूरा प्रोटोकॉल है उसके तहत उसको फॉलो कर रहे होंगे और इसके लिए एक अलग से एडवाइजरी एक नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। जी
हरेंद्र, एक एक स्टेप जो सरकार की तरफ से लिया जा रहा है, अगर हम देखें तो बहुत कह सकते हैं बातचीत करने के बाद या फिर सर्वे करने के बाद जिस तरह की इंफॉर्मेशन पहुंच रही है उसको देखते हुए स्टेप बाय स्टेप डिसीजन लिए जा रहे हैं। होम आइसोलेशन की मांग एक जो है उठ रही थी और कहीं ना कहीं इसके पीछे वजह बताई जा रही थी कि लोग अपनी बीमारी छिपा रहे हैं, लोग जानबूझ के अपने लक्षण नहीं बता रहे हैं कि उन्हें कहीं ना कहीं शिफ्ट कर दिया जाएगा अस्पताल में और वो जाना नहीं चाह रहे हैं। एक तरफ तो होम आइसोलेशन की मंजूरी मिल गई है, लेकिन कई बार जिन जिन राज्यों में हम देखें होम आइसोलेशन की मंजूरी मिली है, वहां पहले पहले हम पहले चरण में अगर हम बात कर ले तो केसेस बढ़ते हैं, होम आइसोलेशन में रखे जाते हैं, ऑब्जर्वेशन में तय शर्तों की बात होती है, बावजूद इसके केसेस बढ़ते हैं। तो इन दोनों चीजों को कैसे डील किया जाएगा? लोगों को जागरूक होना बहुत जरूरी है, ये भी सरकार के लिए एक टास्क की तरह है।
बिल्कुल, देखिए योगी उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो योगी सरकार की तरफ से पहले दिन से साफ किया गया है कि कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए और इससे बचाव के लिए जागरूकता अपने आप में एक बेहद कारगर उपाय है और ये बड़ा हथियार साबित हो सकता है इस संक्रमण को कम्युनिटी स्प्रेड से रोकने के लिए। तो जागरूकता लगातार अभियान जो है वो कैंपेन चलाए जा रहे हैं और इसके अलावा मॉनिटरिंग की जा रही है इस बात को लेकर जो कार्य योजना, जो एक्शन प्लान जो है कोरोना को लेकर तय किया गया है और सही मायने में कारगर हो पा रहा है, नहीं हो पा रहा। देखिए, होम आइसोलेशन को लेकर बात की जाए तो उससे पहले इसको समझने की जरूरत है। देखिए श्वेता, लगातार उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से जो सैंपलिंग है, जो टेस्टिंग है, उसकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। कल तक की बात की जाए तो तकरीबन पैंतालीस हजार एक दिन में पिछले 24 घंटे में जो है टेस्टिंग की गई थी। तो ऐसे में अगर टेस्टिंग की संख्या बढ़ती है और उसमें भी पूल टेस्टिंग को लेकर अगर हम बात की जाए तो पहले पाँच पाँच लोगों के सैंपल लेकर पूल टेस्टिंग की जाती थी, अब दस दस लोगों के सैंपल एक साथ लिए जा रहे हैं। तो ऐसे में जब ये संख्या बढ़ रही है तो जाहिर सी बात है जो कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा भी बढ़ेगा और जिस कम्युनिटी स्प्रेड के खतरे की जो आशंका जो जाहिर की जा रही है उससे बचने के लिए ऐसे में जरूरी था कि लोग जो है अपनी बीमारी को न छुपाएं, अपने सामने आए और टेस्टिंग कराएं। ऐसे में होम आइसोलेशन एक कारगर उपाय हो सकता है, खासकर उन लोगों के लिए जो नहीं चाहते हैं कि कोविड अस्पताल में उनको जाना पड़े और जो हेल्थ प्रोटोकॉल है चौदह दिन का वो उनको वहां पर फॉलो करना पड़े। मेडिकल ऑब्जर्वेशन वो अपने घर पर रह सकते हैं, लेकिन तय शर्तों के साथ में उनको मंजूरी दी जाएगी। जी।
जी हरेंद्र, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी हमारे साथ साझा करने के लिए।